Hello guys, welcome back to my channel drama series.
पिछले तो कहानी शुरू होती है ते और वसी से। ये दोनों एक दूसरे से बहुत ही प्यार करते हैं और एक दूसरे के साथ बहुत ही अच्छा टाइम भी स्पेंड करते हैं। लेकिन अगली सुबह जब ते उठता है तो वसी उसके पास नहीं होती, तो वो हर जगह वसी को ढूंढता है पर वो उसे कहीं भी नहीं ढूंढ पाता और उसे ढूंढते ढूंढते एक साल निकल जाता है। आगे जब एक पार्टी में जाता है तो वहाँ पर उसकी मुलाकात फिर से वसी से होती है। तो ते जैसे वसी को देखता है तो वो वसी के पास जाता है और उससे कहता है तुम कहाँ चली गई थी, मैंने तुम्हें कितना ढूंढा, तुम्हें पता है मैं तुम्हें पागलों की तरह ढूंढ रहा था। पर वसी उसे पहचानने से ही इनकार कर देती है। तो ते ये सब देखकर तो पूरी तरह शॉक्ड हो जाता है और वो वसी को याद दिलवाने की कोशिश करता है, पर वसी उसकी बातों पर यकीन नहीं करती और कहती है कि आज मैं तुमसे पहली बार मिली हूँ, मैं तुम्हें नहीं जानती। और वसी ये कहकर अपने दोस्त के साथ अपने घर चली जाती है। आगे ते के दोस्त भी कहते हैं कि तुम्हें कोई गलतफहमी हो गई होगी, शायद ये लड़की वो नहीं है जिसे तुम ढूंढ रहे हो। तो ते कहता है मैं वसी से बहुत प्यार करता हूँ और मैं उसे पहचानने में कोई भी गलती नहीं कर सकता। आगे वसी घर जाती है तो ते भी उसके पीछे पीछे घर चला जाता है और उसे पूछता है कि तुम मुझे पहचानने से इनकार क्यों कर रही हो, आखिरकार तुम्हें हो क्या गया है। तो वसी कहती है तुम किसके बारे में बात कर रहे हो, मैं वो लड़की नहीं हूँ, तुम्हें शायद कोई गलतफहमी हुई होगी। पर ते कहता है मुझे कोई गलतफहमी नहीं हुई है, तुम ही मेरी वसी हो, अगर तुम्हें मेरे बारे में कुछ भी याद नहीं है तो मैं तुम्हें याद दिलवाता हूँ। और ते उसे जबरदस्ती Kiss कर लेता है। तो वसी खींच कर उसे एक थप्पड़ मारती है और जल्दी से अपने घर के अंदर चली जाती है। तो ते तब भी उसका पीछा नहीं छोड़ता और वो घर के अंदर भी चला जाता है। तो वसी उससे अपना पीछा छुड़वाने के लिए घर का दरवाजा बंद कर देती है और जाकर कहीं छुप जाती है। आगे ते वसी की यादों में देवदास मोड में चला जाता है और दूसरी तरफ वसी सोच रही होती है कि आखिरकार वो लड़का उस पर इतना हक क्यों जता रहा था, कहीं इस दुनिया में उसकी कोई हमशक्ल तो नहीं है। दूसरी तरफ वसी की हमशक्ल मनी जो लड़कों के साथ गुलछर्रे उड़ाती है और वसी का नाम यूज करके सारे लड़कों को अपने प्यार के जाल में फंसाती है और उनसे पैसे लूट कर वहाँ से भाग जाती है। जो बंदा अमीर नहीं होता वो उसे घास भी नहीं डालती। एक्चुअली मनी वसी की जुड़वा बहन होती है और मनी को वसी और उसके पापा पर इसलिए गुस्सा आ रहा होता है क्योंकि उसके पापा ने उसे छोड़कर मनी को दिया, इसलिए मनी वसी का नाम यूज करके सारे लड़कों के साथ घूमती है। वेल मनी के जो स्टेप फादर होते हैं वो मनी को बहुत ही प्यार करते हैं, पर मनी अपने स्टेप फादर को घास ही नहीं डालती और उसे लगता है कि उसके स्टेप फादर बस उसके आगे पीछे इसलिए घूमते हैं क्योंकि वो उसे पाना चाहते हैं। लेकिन ये सब मनी की गंदी सोच होती है। उसके पापा उससे बहुत प्यार करते हैं और उसे अपनी बेटी की तरह मानते हैं और वो पूरी कोशिश करते हैं कि उनकी बेटी हमेशा खुश रहे। पर मनी अपने गंदी सोच में इतनी गिरी हुई होती है कि वो अपने पापा को ही सेड्यूस करने लगती है। उसके पापा उसे रोकने की कोशिश करते हैं पर मनी अपने पागलपन में अपने पापा को भी नहीं छोड़ती और ये सब उसकी माँ देख लेती है, जिस वजह से वो सदमे में चली जाती है और उनकी यहीं पर मौत हो जाती है। और ये सब करके भी उसे चैन नहीं मिलता और वो अपने पापा से और अपनी जुड़वा बहन से बदला लेने के लिए अपनी जुड़वा बहन का इस्तेमाल करती है। और वो जिस भी लड़के से मिलती है उसे अपनी बहन का नाम बताती है और उसके साथ हुकअप करती है। ये सारा कारनामा करती तो मनी है पर फंसती बेचारी वसी है। और यही गलतफहमी हमारे हीरो को भी हुई है। जिस लड़की से वो प्यार करता है वो लड़की मनी है ना कि वसी। जिस लड़की ने उसका फायदा उठाया वो मनी थी ना कि वसी। पर ये बात उसे नहीं पता होती और ना ही वसी को पता होती है और इसी वजह से ये दोनों एक दूसरे से ऐसे हालातों में मिले होते हैं जिस वजह से इन दोनों के बीच प्यार होने के बजाय इन दोनों के बीच सिर्फ नफरत ही पैदा होती है।
अगले दिन ते फिर से वसी से मिलने के लिए जाता है और उसे कहता है, तुम मुझे पहचानने से इनकार इसलिए कर रही हो ना क्योंकि मैं एक मिठाई बेचने वाला गरीब आदमी हूँ। अगर मैं अमीर आदमी होता तो तुम मुझे पहचानने से कभी भी इनकार नहीं करती और ना ही कभी मुझे छोड़ कर जाती। तो वसी उसे बार बार समझाती है कि वो जिस लड़की के बारे में बात कर रहा है वो लड़की वो नहीं है, पर ते ये बात मानने को तैयार ही नहीं होता और वो वसी को कहता है, मुझे एक बार कह दो कि मैं गरीब था इसलिए तुम मुझे छोड़कर गई थी, अगर तुम मुझे ये बात कह दोगी तो मैं कभी भी तुम्हें परेशान नहीं करूंगा। तो वसी भी ते के ऐसे बिहेवियर से पूरी तरह परेशान हो जाती है और वो कहती है, अगर तुम्हें ये सब सुनने से शांति मिल जाएगी तो हाँ मैंने तुम्हें गरीबी की वजह से छोड़ा था। तो ते ये सब सुनकर पूरी तरह टूट जाता है और वो कहता है, तुम्हारे लिए मेरा प्यार कोई मायने नहीं रखता, बस तुम्हारे लिए पैसे मायने रखते हैं। तो ठीक है, आज के बाद मैं तुम्हें कभी भी परेशान नहीं करूंगा। और ते ये कहकर वहां से चला जाता है। तो वसी को ते के लिए बहुत ही बुरा लगता है। आगे वसी अपने पापा से पूछता, पापा क्या इस दुनिया में मेरी कोई जुड़वा है? तो उसके पापा ये बात सुनकर पूरी तरह सॉफ्ट हो जाते हैं क्योंकि उन्हें पता होता है कि उसकी एक जुड़वा बहन है, पर वो इस बारे में अपनी बेटी को कुछ भी नहीं बताते और कहते हैं, तुम क्या बात कर रही हो, ऐसा कुछ भी नहीं होता, तुमने ये बात कहाँ से सुनी? तो उसकी बेटी उसे कुछ भी नहीं बताती। दूसरी तरफ एक राजघराने का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर दादाजी की तबीयत बहुत ही खराब होती है क्योंकि उनका बेटा उन्हें छोड़कर चला गया होता है, जिस वजह से उनकी तबीयत खराब हो जाती है और वो अपने बेटे से मिलने की आस में जी रहे होते हैं कि तभी उनका मैनेजर उन्हें आकर बताता है कि उनका बेटा अब इस दुनिया में नहीं रहा। तो ये बात सुनकर तो दादाजी की तबीयत और खराब हो जाती है। आगे वो मैनेजर दादी को बताता है कि आपका बेटा इस दुनिया में नहीं रहा, लेकिन आपका एक पोता है और मैंने सुना है कि आपकी बहू ने आपके पोते की बहुत ही अच्छी परवरिश की है। तो दादी ये बात सुनकर बहुत ही खुश हो जाती है और वो मैनेजर को ऑर्डर देती है कि चाहे कुछ भी हो जाए वो किसी भी कीमत पर उसके पोते को इस घर में वापस लेकर आए, क्योंकि अब इस घर का इकलौता वारिस उसका पोता है। तो वो लोग दादा और दादी जी के पोते को ढूंढने में लग जाते हैं। आगे वसी के पापा जा रहे होते हैं कि तभी उनकी गाड़ी से ते का एक्सीडेंट हो जाता है। तो वसी के पापा उसके पास जाते हैं और उसकी हाल चाल पूछते हैं। तो ते कहता है, मैं ठीक हूँ अंकल, मैं चला जाऊंगा। तो वसी के पापा कहते हैं, हमारी गाड़ी से तुम्हें चोट लगी है, चलो मैं तुम्हें घर छोड़ देता हूँ। आगे वसी के पापा ते को घर छोड़ने के लिए जाते हैं तो वहाँ पर वसी के पापा को पता चलता है कि ते की एक मिठाई की दुकान है और उसकी मिठाई की दुकान कुछ ज्यादा अच्छी चल नहीं रही। तो वसी के पापा ते की हेल्प करने के लिए उसकी दुकान से कुछ मिठाइयाँ खरीदते हैं और उसके बाद वो सारी मिठाइयाँ लेकर दादी के घर जाते हैं। तो दादी उन मिठाइयों को देखकर बहुत ही खुश होती है और बड़े ही प्यार से उन मिठाइयों को खाती है। तो वो जैसे ही उन मिठाइयों को खाती है तो उन्हें पता चलता है कि इन मिठाइयों का स्वाद तो बिल्कुल उनकी बहू के हाथों की बनाई हुई मिठाइयों की तरह है। तो दादी इसी मिठाई के स्वाद के जरिए से अपने बहू का पता लगा लेती है। तो उसकी बहू जैसे ही अपनी सासू माँ को देखती है वो इमोशनल हो जाती है और अपने किए की माफी भी मांगती है। तो उसकी सासू माँ कहती है, मुझे पता है कि तुमने और मेरे बेटे ने घर से भागकर बहुत ही बड़ी गलती की थी और तुम दोनों के जाने के बाद घर के हालात बिल्कुल भी पहले की तरह नहीं रहे। तुम्हारे ससुर की हालत बहुत ही खराब है, वो अपने पोते से मिलना चाहते हैं। तो पुथान ये सब सुनकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है। आगे दादाजी अपने पोते से मिलती है और उनसे मिलकर बहुत ही खुश होती है।
आगे पुथान अपने बेटे को पूरी स्टोरी बताती है कि आखिरकार वो उस घर से इतनी दूर क्यों रह रही थी।
मैं तुम्हारी दादी की नौकरानी हुआ करती थी और तुम्हारे पापा मुझसे बहुत प्यार करते थे और हम दोनों को लगा कि हम दोनों के रिश्ते को तुम्हारे दादा दादी एक्सेप्ट नहीं करेंगे, इसलिए हम वहाँ से भाग गए और एक नॉर्मल लाइफ जीने लगे। हमने अनजाने में ही सही लेकिन तुम्हारे दादाजी को बहुत ही दुख पहुँचाया है, इसलिए अब तुम्हें पूरी कोशिश करनी होगी कि तुम दादा और दादी का बहुत ही अच्छे से ख्याल रख सको। आगे ते अपने दादाजी से मिलता है तो उसके दादाजी अपने पोते को देखकर बहुत ही खुश हो जाते हैं और कहते हैं फाइनली मेरा चिराग घर वापस आ गया, अब मैं शांति से मर सकता हूँ। अब तुम्हें ही इस घर की और बिजनेस की जिम्मेदारी संभालनी होगी क्योंकि तुम इसके इकलौते वारिस हो। और दादाजी ये कहकर अपने पोते को गले लगा लेते हैं। आगे ते अपने दोस्तों को अपनी अमीरगिरी के बारे में बताता है कि वो रातों रात अमीर हो गया है कि तभी वहाँ पर ते की नजर मनी पर पड़ जाती है तो वो उससे मिलने के लिए जाता है, पर मनी उसे देखते ही वहाँ से भाग जाती है तो ते उसका पीछा करता है पर वो उसे ढूंढ नहीं पाता। दूसरी तरफ मनी ते से अपना पीछा छुड़ाते छुड़ाते एक बंदे से टकरा जाती है जिसका नाम वसान होता है। तो मनी वसान पर भी डोरे डालने लगती है और अपनी बहन का नाम इस्तेमाल करके उसके करीब जाती है। आगे वो दोनों एक साथ एक हसीन रात बिताते हैं। तो मनी उसके साथ एक रात बिताकर वहाँ से भाग ही रही होती है कि तभी उसे पता चलता है कि वसान अमीर है, तो वो इस मौके को अपने हाथ से जाने नहीं देती और अपने हुस्न के जाल से उसे फंसा कर रखती है। अगले दिन दादाजी की मौत हो जाती है तो दादी ये सब देखकर पूरी तरह टूट जाती है। तो ते अपनी दादी को संभालता है और कहता है दादी आप टेंशन मत लो, मैं आपका अच्छे से ख्याल रखूंगा, मैं आपको कभी भी अकेलापन महसूस होने नहीं दूंगा। आगे बस अपने पापा के साथ दादाजी के अंतिम संस्कार पर जाती है जहाँ पर उसकी मुलाकात फिर से ते से हो जाती है।
तो बस उसे देखकर वहाँ से जाने लगती है। तो ते कहता है तुम्हें यहाँ से भागने की जरूरत नहीं है, जैसे तुम कल रात क्लब में भागी थी।
तो बस ये बात सुनकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है और कहती है कौन सा क्लब, मैं कल कहीं पर नहीं गई थी। पर ते उसकी बातों पर यकीन ही नहीं करता। पर वैसे उसे बार बार समझाती है कि तुम जिस लड़की को समझकर मुझे इस तरह ट्रीट कर रहे हो मैं वो लड़की नहीं हूँ, पर ते उसकी बात ही नहीं सुनता। तो वसी को भी गुस्सा आ जाता है और वो कहती है तुम्हें जो समझना है समझो क्योंकि मैं तुम्हारी सोच पर कंट्रोल नहीं कर सकती। और ये कहकर वसी वहाँ से चली जाती है। आगे वसी दादी से मिलती है तो दादी को वसी बहुत ही पसंद आती है कि तभी वसी को पता चलता है कि ते दादी का पोता है। तो वसी जैसे ये सुनती है वो तो पूरी तरह शॉक्ड ही हो जाती है। आगे वसी का ये सब जानकर बिल्कुल भी वहाँ पर रहने का मन नहीं कर रहा होता है और वो अपने पापा को कहते भी, पापा हम क्या घर जा सकते हैं क्योंकि मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं लग रही। तो उसके पापा कहते हैं लेकिन अभी तो मुझे कुछ काम है। तो वसी कहती है पापा अगर आपको काम है तो मैं टैक्सी लेकर चली जाती हूँ। कि तभी वहाँ पर ते आ जाता है और वो वसी के पापा को कहता है अंकल अगर आप माइंड ना करें तो मैं वसी को घर छोड़ देता हूँ। तो उसके पापा भी उसे परमिशन दे देते हैं। आगे ते वसी को घर छोड़ने के लिए चला जाता है।
तो ते वसी को बहुत ही घटिया तरीके से ट्रीट करता है और कहता है अब तो तुम्हें पता चल गया ना कि अब मैं अमीर हूँ, अब तो तुम्हें पछतावा हो रहा होगा ना मुझे छोड़ने का। तो वसी कहती है तुम क्या बकवास कर रहे हो, मैं तुम्हें कितनी बार कहूँ कि मैं तुम्हें नहीं जानती, मैंने तुम्हें नहीं छोड़ा। पर ते उसकी बातों पर यकीन ही नहीं करता, उल्टा उसकी इंसल्ट करता है। तो वसी को भी गुस्सा आ जाता है और वो उसे खींचकर एक थप्पड़ मारती है और वहाँ से जाने लगती है। पर ते उसे जाने नहीं देता और कहता है मुझे पता है तुम्हें अपने आप पर बहुत ही गुस्सा आ रहा होगा क्योंकि तुम्हारे हाथ से एक अमीर बंदा जो छूट गया। तो वसी को इस बात पर बहुत ही गुस्सा आता है और वो उसे खींचकर एक थप्पड़ ही मारने वाली होती है, पर ते उसका हाथ रोक लेता है और उसे जबरदस्ती किस कर लेता है। तो वसी ते के से बिहेवियर से पूरी तरह परेशान हो जाती है और वो अकेले ही घर जाने लगती है। तो ते कहता चलो मैं तुम्हें घर छोड़ देता हूँ, पर वसी उसके साथ जाने के लिए तैयार ही नहीं होती। तो ते उसे अपनी गोदी में उठाकर कार में लेकर जाता है और उसे अपने साथ घर लेकर जाता है। आगे वसी घर जाती है और वो खूब रोती है और वो डिसाइड कर लेती है कि अब वो ते से दोबारा नहीं मिलेगी, क्योंकि ते उसे वो समझ रहा है जो वो है ही नहीं। आगे वसी अपनी बेस्ट फ्रेंड को ते की सारी बात बताती है तो वो कहती है, तुम्हारी बातों को सुनकर और तुम्हें देखकर लग रहा है कि तुम्हें उससे प्यार हो गया है। तो वसी कहती है, तुम क्या बकवास कर रही हो, ऐसा कुछ भी नहीं है, मुझे बस ये समझ में नहीं आ रहा कि वो कौन लड़की है जो मेरा नाम यूज करके दूसरों को बेवकूफ बना रही है। मुझे ये सब पता लगाना ही होगा, क्योंकि तभी मैं अपनी सच्चाई उसके सामने साबित कर पाऊंगी कि जो लड़की वो मुझे समझ रहा है मैं वो लड़की नहीं हूँ। आगे दादी ते का रिश्ता काई के साथ फिक्स कर देती है तो काई और ते एक दूसरे से मिलते हैं और एक दूसरे से ढेर सारी बातें भी करते हैं। वेल काई बहुत ही अच्छी लड़की होती है। दूसरी तरफ वसी अपनी दोस्त के साथ मार्केट जाती है तो वो वहाँ देखती है कि उसकी छोटी बहन उससे बड़े उम्र वाले लड़के को डेट कर रही है। तो वसी ये सब देखकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है और अपनी बहन को वहाँ से जाने को कहती है, पर उसकी बहन उसे कहती है कि वो उससे बहुत प्यार करती है, वो उससे दूर नहीं रह सकती, पर वसी उसकी एक बात भी नहीं सुनती और उसे घर जाने को कहती है।
तो नीरत गुस्से से घर चली जाती है।
आगे नीरत का बॉयफ्रेंड बारपून वसी से बात करता है और वो उसे बताता है कि वो नीरत की फीलिंग्स के साथ नहीं खेल रहा, बल्कि वो नीरत से बहुत प्यार करता है। तो वसी कहती है, तुम्हें पता है ना कि नीरत अभी स्कूल में ही पढ़ रही है, तुम इतनी छोटी बच्ची को डेट कैसे कर सकते हो? तो वारपुन कहता है, मैं जानता हूँ, इसलिए मैं उसकी पढ़ाई खत्म होने का इंतजार कर रहा हूँ, तभी मैं उसकी फैमिली से बात करूंगा। तो वसी को भी वारपुन बहुत ही अच्छा लगता है और वो कहती है, तुम्हें देखकर लगता है कि तुम बहुत ही अच्छे इंसान हो, अगर तुम नीरज से प्यार करते हो तो मैं भी तुम्हारी हेल्प करूंगी जब तुम फैमिली से बात करने के लिए आओगे। तो बारपुन ये सुनकर बहुत ही खुश हो जाता है। इधर ते उन दोनों को एक साथ देख लेता है और ते को फिर से गलतफहमी हो जाती है कि वसी फिर से किसी और लड़के के साथ गुलछर्रे उड़ा रही है। आगे ते वसी के घर जाता है मिठाइयाँ लेकर और वो वसी से मिलने के लिए जाता है, लेकिन उससे पहले वो वसी की स्टेप मॉम से पूछता है कि वसी किस टाइप की लड़की है। तो वसी की स्टेप मॉम जानबूझकर ते के सामने वसी की बुराइयां करती है और उसे ये भी बताती है कि वसी ढेर सारे लड़कों के साथ घूमती फिरती है और वसी की स्टेप मॉम एक मौका नहीं छोड़ती, ते के दिमाग में वसी के खिलाफ घटिया घटिया बातें भरती है। तो ते ये सब सुनकर तो पूरी तरह हैरान हो जाता है। आगे ते फिर से वसी के पास जाता है और उसके साथ फिर से मिसबिहेव करता है और उसे फिर से घटिया घटिया बातें कहने लगता है। तो वसी भी कहती है, मैं तुम्हें कितनी बार कहूँ कि मैं वो लड़की नहीं हूँ जिस लड़की के बारे में तुम बात कर रहे हो, मैं वो लड़की नहीं हूँ। तो ते कहता है, झूठ बोलना बंद करो, मुझे पता है कि तुम वही हो। सरेआम लोगों के साथ गुलछर्रे उड़ाने से पहले ये तो सोच लो, अगर तुम्हारे पापा को इन सब के बारे में पता चल गया तो उनकी इज्जत की तो धज्जियां उड़ जाएगी। तो वसी को उस पर बहुत ही गुस्सा आता है और वो उसे खींचकर एक थप्पड़ मारती है और कहती है, अगर तुम मुझसे इतनी नफरत करते हो तो मुझसे दूर रहो ना, इस तरह मुझे हैरेस क्यों कर रहे हो, हम दोनों की भलाई इसी में है कि तुम मुझसे दूर रहो। और वसी ये कहकर वहां से चली जाती है। दूसरी तरफ वरसान मनी को एक पार्टी में लेकर जाता है जहाँ पर मनी की मुलाकात वीट से होती है। तो वीट जैसे ही मनी को देखता है वो तो उसकी खूबसूरती में पूरी तरह खो जाता है और वो उस पर लाइन भी मारने लगता है। तो मनी भी इस मौके का फायदा उठाती है और वो भी अपनी नैनों से उसे दीवाना करती है। आगे वीट को मनी इतनी पसंद आ जाती है कि वो मनी को अपने साथ फिल्म में काम करने का ऑफर भी देता है। तो मनी उसके ऑफर को एक्सेप्ट कर लेती है।
आगे दादी ते को कहती है कि वो जल्द से जल्द काई से शादी करके इस खानदान को उसका एक नया वारिस दे दे, क्योंकि वो इस खानदान का इकलौता वारिस है जो इस खानदान की नस्लों को चलाएगा।
आगे बारपुन नीरज से मिलने के लिए आता है पर उसकी मुलाकात वसी से हो जाती है। तो बारपुन
वसी को कहता है कि मैं किसी काम के सिलसिले से बाहर जा रहा हूँ, क्या तुम ये बात नीरज को बता दोगी? तो वसी कहती है कुछ दिनों में नीरज का एग्जाम होने वाला है, अगर उसे इस बारे में पता चल गया तो वो अपने एग्जाम पर फोकस नहीं कर पाएगी। तो वारपुन कहता है तुम सच कह रही हो, ठीक है तुम उसे इस बारे में मत बताना, कम से कम क्या तुम ये रिंग उसे दे सकती हो?
और उसे ये भी कहना कि मैं उससे बहुत प्यार करता हूँ और उसका एग्जाम खत्म होने के बाद मैं उससे मिलने आऊंगा।
तो वसी कहती है ठीक है मैं ये रिंग दे दूंगी। इधर ते वसी और वारपुन को बात करते हुए देख लेता है तो उसे बहुत ही गुस्सा आता है और इधर नीरत भी उन दोनों को एक साथ देख लेती है। तो नीरत को ये गलतफहमी हो जाती है कि उसकी बहन उसके बॉयफ्रेंड को छीनने की कोशिश कर रही है, जिस वजह से नीरत अपनी बहन को बहुत ही बुरा भला कहती है। तो उसकी बहन को भी गुस्सा आ जाता है और वो उसे खींचकर एक थप्पड़ मारती है, जिस वजह से इन दोनों बहनों में जमकर लड़ाई हो जाती है। आगे ते भी वहाँ पर आ जाता है और कहता है मैंने सोचा था कि तुम सिर्फ मर्द के दिलों के साथ खेलती हो, लेकिन तुम अपनी बहन की दिल के साथ खेलोगी, मैंने ऐसा कभी भी नहीं सोचा था। तुमने अपनी बहन के बॉयफ्रेंड पर ही डाका डाल दिया। और यहाँ पर ते वसी की फिर से इंसल्ट करने लगता है। तो वसी कहती है मैं अभी तुमसे बात करने के मूड में बिल्कुल भी नहीं हूँ, यहाँ से चले जाओ। तो ते जाने से पहले वसी को बता देता है कि वो बहुत जल्द शादी करने वाला है। तो वसी कहती है तुम इस बारे में मुझे क्यों बता रहे हो? तो ते कहता है मैं ये बात तुम्हें इसलिए बता रहा हूँ ताकि तुम ये बात अपने भेजे में डाल लो कि अब मैं तुम्हें परेशान नहीं करूंगा और जिस लड़की से मेरी शादी होने वाली है ना, वो लड़की तुमसे लाख गुना अच्छी है, वो तुम्हारी तरह किसी के दिल से नहीं खेलती, तुम बस लोगों के दिलों से खेलना जानती हो। और यहाँ पर ते फिर से वसी को चुभी चुभी बातें कहने लगता है, जिससे वसी खूब रोने लगती है, क्योंकि वसी भी अब ते से प्यार करने लगी होती है, पर वो ये बात ते को कह नहीं पाती और ते अपने दिल की सारी भड़ास निकाल कर वहाँ से चला जाता है। इधर दादी की
नौकरानी साई ये सब देख लेती है और वो जाकर दादी को बता देती है कि ते वसी से प्यार करता है और उन दोनों का रिश्ता बहुत ही आगे बढ़ चुका है। तो दादी ये सब सुनकर तो पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है।
इधर विट मनी के हुस्न का इस तरह दीवाना हुआ होता है कि उसके दिमाग से मनी की यादें जाती ही नहीं और वो उसे अपना बनाने के लिए तड़प रहा होता है
और ये सब वसान नोटिस करता है।
अगले दिन दादी वसी और उसके पापा को चाय पर बुलाती है। तो यहाँ पर ते वसी को बताता है कि काई उसकी होने वाली दुल्हन है। तो वसी को ये सब जानकर दुख तो होता है, पर वो उन दोनों को अच्छे से बधाइयाँ देती है और ढेर सारी ब्लेसिंग्स देकर वहाँ से चली जाती है। तो ते को ये सब देखकर और गुस्सा आता है।
आगे ते फिर से वसी से उलझने के लिए चला जाता है और फिर से उसे ह्यूमिलेट करता है। तो वसी कहती है मैं तुम्हें कितनी बार कहूँ कि मैं वो लड़की नहीं हूँ जो तुम मुझे समझ रहे हो और ये बात मैं तुम्हें साबित करके रहूंगी। तो ते कहता है तुम्हें ये सब साबित करने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि तुम्हारा असली चेहरा अब मेरे सामने आ गया और अब से मैं तुम जैसी औरतों पर कभी भी भरोसा नहीं करूंगा। तुम जैसी औरतें एक नंबर की घटिया और गिरी हुई औरतें होती है जिन्हें बस लोगों की फीलिंग्स के साथ खेलना आता है। और यहाँ पर फिर से इन दोनों में बहस हो जाती है और दादी ये सब देख लेती है। तो दादी समझ जाती है कि ते वसी से बहुत प्यार करता है।
दूसरी तरफ वसान मनी को वीट के पास बेच देता है, क्योंकि वसान को पता चल गया होता है कि वीट की गंदी नजर है वनी पर, इसलिए वसान मनी को दस लाख में वीट के पास बेच देता है।
अगले दिन दादी ते का रिश्ता लेकर वसी के पास चली जाती है और वसी के पापा को पूछती है क्या वसी को ये रिश्ता मंजूर है। तो वसी के पापा दादी को बताते हैं कि वसी इस शादी से इनकार कर रही है।
तो दादी ये बात सुनकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है। तो ते कहता है, दादी मैं एक बार वसी से इस बारे में बात करना चाहता हूँ। तो दादी कहती है, ठीक है। आगे ते वसी से बात करने के लिए जाता है और यहाँ पर भी ते वसी को ही गलत समझता है और कहता है, तुमने जानबूझकर इस शादी से मना किया ना ताकि दादी को लगे कि तुम कितनी अच्छी लड़की हो।
और तुम्हें
क्या लगता है कि मैं तुमसे शादी करने के लिए मरा जा रहा हूँ? अगर ये दादी की इच्छा नहीं होती तो मैं तुमसे कभी भी शादी नहीं करता। तो वसी कहती है, अगर ऐसी बात है तो मैं भी तुमसे शादी नहीं करना चाहती।
ता
वैसे भी हम दोनों के बीच कोई प्यार नहीं है, हम दोनों के बीच सिर्फ नफरत है। अगर हम दोनों की शादी हो भी तो हम दोनों की लाइफ बर्बाद हो जाएगी।
गई।
अगर तुम इस शादी से मना नहीं कर सकते तो मैं खुद जाकर सबके सामने इस शादी से मना कर देती हूँ। आगे वसी घर के अंदर जाती है और सबके सामने ये कहने ही वाली होती है कि वो ये शादी नहीं करना चाहती। उससे पहले ही दादी कहती है, कोई भी जल्दबाजी में फैसला लेने से पहले इस बारे में पहले सोच लो, उसके बाद ही तुम इस बारे में फैसला सुनाना।
अभी
और दादी ये कहकर वहाँ से चली जाती है। आगे वसी के पापा अपनी बेटी से पूछते हैं कि वो ये शादी क्यों नहीं करना चाहती, तो वसी ये बहाना बनाने लगती वो शादी के लिए तैयार नहीं है और वो अपने पापा के साथ ज्यादा टाइम स्पेंड करना चाहती है।
कि अभी
दूसरे पुथान को अपने बेटे की फिक्र होने लगती है, इसलिए वो दादी को कहती है कि मुझे नहीं लगता कि वसी पुथान के लायक है। तो दादी कहती है, मेरा पोता वसी से प्यार करता है और उसके साथ रहने में ही उसकी खुशी है, तो मैं अपने पोते की खुशी के लिए कुछ भी कर सकती हूँ, क्योंकि मेरे लिए मेरे पोते की खुशी सबसे ज्यादा मायने रखती है।
बस क्योंकि
इधर नीरज का बॉयफ्रेंड उसे अच्छे से ट्रीट नहीं करता और ना ही उससे मिलता है, तो नीरज को लगता है कि ये सब उसकी बहन की वजह से है, पर इसलिए वो उससे दूरी बनाकर रख रहा है। पर ऐसा होता कुछ भी नहीं है। उसका बॉयफ्रेंड उससे दूरी इसलिए बनाता है क्योंकि वो तभी काम पर होता है, पर नीरज को ये बात समझ में ही नहीं आती।
आगे
आगे नीरज इसी गुस्से के साथ घर जाती है और अपनी बहन को धमकी देती है कि अगर उसने इस शादी के लिए हाँ नहीं की तो वो अपनी जान ले लेगी, क्योंकि नीरज को लगता है कि उसकी बहन उसके बॉयफ्रेंड को छीनने की कोशिश कर रही है और वो इस शादी के लिए इसलिए मना कर रही है ताकि वो उसके बॉयफ्रेंड को उससे छीन सके।
क्योंकि उस
तो उसकी बहन उसे समझाने की बहुत कोशिश करती है, पर नीरज एक बात भी नहीं सुनती, उल्टा अपनी जान देने की कोशिश करती है। तो वसी अपनी बहन की जान बचाने के लिए उसे प्रॉमिस कर देती है कि वो ते से शादी करेगी। अगले दिन वसी दादी के पास जाकर बता देती है कि वो ते से शादी करने के लिए तैयार है। तो ते जैसे ये सुनता है वो तो पूरी तरह शॉक्ड ही हो जाता है। आगे पुथान अपने बेटे को कहती है, तुमने कहा था कि वो इस शादी के लिए मना कर देगी, लेकिन वो इस शादी के लिए तो तैयार हो गई, अब हम क्या करेंगे? वो लड़की बहुत ही चालाक है, पता नहीं वो इस घर में आकर क्या क्या गुल खिलाएगी, वो बस तुम्हारी जायदाद पाने के लिए तुमसे शादी कर रही है। तो उसका बेटा कहता है, मम मैं सब जानता हूँ, अगर उसने पैसों के लिए मुझसे शादी की है तो मैं उसकी लाइफ बद से बदतर बना दूंगा।
अगर
दूसरी तरफ वीट मनी के साथ बहुत ही मिसबिहेव करता है और उसे खूब टॉर्चर भी करता है, क्योंकि वो एक नंबर का साइकोपैथ होता है। तो मनी ये सब देखकर पूरी तरह पगला जाती है, क्योंकि उसने जैसा सोचा था उसके साथ वैसा कुछ भी नहीं हो रहा होता है। तो मनी कहती है, तुम्हें क्या लगता है तुम मेरे साथ ये सब करोगे और मेरा बॉयफ्रेंड तुम्हें छोड़ देगा, वसान आकर तुम्हारी जान ले लेगा। तो वीट उसे बताता है कि वसान नहीं तुम्हें मेरे पास बेच दिया है, वो कभी भी अब तुम्हें यहाँ लेने नहीं आएगा, अब से सिर्फ तुम मेरी प्रॉपर्टी हो, मैं चाहे तुम्हारे साथ जो भी करूँ ये मेरा मसला होगा और तुम्हें ये सब झेलना पड़ेगा। तो मनी ये सब देखकर तो पूरी तरह पगला जाती है। आगे ते वसी को अपने साथ ऑफिस लेकर जाता है और वहां जाकर वसी को बताता है कि वो कितना अमीर है। तो वसी को उसकी प्रॉपर्टी में कोई भी इंटरेस्ट नहीं होता, क्योंकि ते जो समझकर वसी को ये सारी बातें कह रहा होता है, वसी तो वो होती ही नहीं, वसी बहुत ही प्यारी होती है, उसे पैसों से नहीं बल्कि प्यार।
प्यार से मतलब होता है, पर ते को ये बात समझ में ही नहीं आती। तो वसी भी उसकी सारी बातें सुनकर पूरी तरह पक जाती है और वो वहाँ से चली जाती है। दूसरी तरफ वसान ते की कंपनी में जॉब इंटरव्यू देने के लिए आता है और वो सिलेक्ट भी हो जाता है। आगे ते वसी को घर छोड़ने के लिए जाता है, पर जाते टाइम भी वो वसी की इंसल्ट करने से पीछे नहीं हटता। तो वसी कहती है आखिरकार मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है, तुम मुझे इस तरह ट्रीट क्यों करते हो? तो ते कहता है अपने आप से पूछो कि तुमने मेरा क्या बिगाड़ा है। तो वसी कहती है मैं तुम्हें कितनी बार कहूँ कि मैं वो लड़की नहीं हूँ, पर ते उसकी बातों पर यकीन ही नहीं करता। दूसरी तरफ मनी वीट की एक्स गर्लफ्रेंड के सहारे उसके चंगुल से भाग जाती है और वीट देखता ही रह जाता है। दूसरी तरफ वसान अपनी करतूतों से बाज नहीं आता और अपनी ऑफिस की लड़की के ड्रिंक में नशे की गोली डालकर उसके साथ सो जाता है। इधर मनी वीट के चंगुल से बच तो जाती है, पर वो वसान से बदला लेने के लिए उतारू होती है, क्योंकि उसके साथ जो भी हुआ होता है वो सब वसान की वजह से ही हुआ होता है। अगले दिन ते और वसी फिर से ऑफिस जाते हैं अपने शादी का कार्ड लेकर। तो वहाँ पर मैनेजर उन दोनों से पूछते हैं कि तुम दोनों अपने हनीमून पर कहाँ पर जाने वाले हो। तो वसी के पास इस बात का कोई जवाब नहीं होता, पर ते जानबूझकर वसी को चिढ़ाने के लिए कहता है हम उसी जगह पर जाएंगे जहाँ हमने अपनी अच्छी यादें बनाई थी। तो वसी ये सब सुनकर पूरी तरह अनकंफर्टेबल महसूस करती है और वो वहाँ से चली जाती है कि तभी वहाँ पर उसकी मुलाकात वसान से हो जाती है। तो वसान जैसे ही वसी को देखता है वो तो पूरी तरह शॉक्ड हो जाता है, पर वसी उसे पहचानने से इनकार कर देती है क्योंकि वो वसी वो वसी नहीं होती जिसे वसान जानता है। तो वसान ये सब देखकर तो पूरी तरह शॉक्ड हो जाता है कि आखिरकार ये सब क्या चल रहा है। और इधर वसी भी पूरी तरह परेशान हो जाती है कि आखिरकार ये लोग किस वसी की बात कर रहे हैं जिस वसी को वो जानती भी नहीं। वसी के दिमाग में ये सारी बातें चल रही होती है कि लोग उसे कोई और ही समझकर उसके पीछे क्यों पड़ रहे हैं, और बेचारे यही सब सोच रही होती है कि तभी ते उसे कहता है कि दादी ने तुम्हें डिनर पर बुलाया है इसलिए तुम्हें मेरे साथ चलना होगा। पर वसी जाने से मना कर देती है और कहती है मेरी तबीयत खराब है, क्या तुम ये बात दादी को कह दोगे? तो ते को यहाँ पर भी लगता है कि वसी से बहाना बना रही है, वो उसके घर नहीं जाना चाहती। तो वसी कहती है मैं सच कह रही हूँ, मेरी तबीयत खराब है, मेरी बात पर यकीन क्यों नहीं करते? तो ते कहता है ठीक है मैं दादी को कह दूंगा, और ते उसे घर छोड़ देता है। आगे वसी घर जाती है और अपने पापा को कहती है आगे वसी घर जाती है और अपने पापा को कहती है पापा क्या कोई मेरी जुड़वा बहन है जो मेरी तरह दिखती है, क्योंकि आज मार्केट में मुझे फिर से एक लड़का मिला जो मुझे कोई और ही समझ रहा था और मैं उसे जानती भी नहीं। तो उसके पापा ये बात सुनकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाते हैं और वो अपनी बेटी को कहते हैं ऐसा कुछ भी नहीं है, तुम्हारी कोई भी जुड़वा बहन नहीं है, तुम बेकार की बातें सोच रही हो, तुम उन लोगों पर ज्यादा ध्यान मत दो, बस अपनी शादी पर ध्यान दो। और उसके पापा इस बात को टाल देते हैं, पर उसके पापा भी ये सारी बातें सुनकर सोच में पड़ जाते हैं कि आखिरकार ये सब क्या चल रहा है। दूसरी तरफ मनी की किस्मत ठीक नहीं चल रही होती है तो उसकी दोस्त कहती है तुम्हारी किस्मत आजकल ठीक नहीं चल रही, तुम्हें मंदिर जाकर अपने लिए प्रे करना चाहिए ताकि तुम्हारी लाइफ में भी कुछ अच्छा हो, और वैसे भी तुमने बहुत पाप भी किए हैं, उसके लिए भी तुम्हें माफी मांगनी चाहिए। तो मनी कहती है मुझे भगवान भगवान पर भरोसा नहीं है, मैं नहीं जाऊंगी, तुम खुद चली जाओ। पर उसके दोस्त जबरदस्ती उसे मंदिर लेकर जाती है और वहां जाकर उससे माथा टिकवाती है, पर मनी को वहां पर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता और वो उस मंदिर से बाहर निकल जाती है। तो उसकी दोस्त उसे ढूंढने के लिए बाहर जाती है जहाँ पर उसकी मुलाकात वसी से हो जाती है। तो उसकी दोस्त जैसे ही वसी को देखती है उसे देखकर तो वो पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है क्योंकि वसी बिल्कुल मनी की तरह दिख रही होती है। तो केसरी ये सब देखकर पूरी तरह सदमे में चली जाती है और वो सीधा मनी के पास चली जाती है उसे ये दिखाने के लिए कि उसकी बहन भी इसी मंदिर में है। दूसरी तरफ वसी मंदिर में पूजा पाठ करती है और वहाँ से जाने लगती है। इधर वो दोनों भी वसी को हर जगह ढूंढ रहे होते हैं, पर उन्हें कहीं भी वसी नहीं मिल रही होती है। तो मनी को भी ये सब देखकर गुस्सा आ जाता है और वो कहती है, तुम्हें शायद कोई धोखा हुआ होगा। तो केसरी कहती है, मुझे कोई भी धोखा नहीं हुआ है, मैंने सच में तुम्हारी बहन को देखा है। और वो दोनों ढूँढने लगते हैं, पर उन्हें कहीं वसी नहीं मिलती।
भी
तो वो दोनों थक हार कर घर वापस चले जाते हैं। इधर वसी मनी को फाइनली देख लेती है और उसे पता चल जाता है कि इस दुनिया में उसकी तरह दिखने वाली एक लड़की है।
जिसे देखकर तो उसके तोते ही उड़ जाते हैं।
आगे मनी केसरी से पूछती है कि मेरी जुड़वा बहन देखने में कैसी लग रही थी, तो केसरी बताती है कि तुम्हारी बहन तुमसे बिल्कुल अपोजिट थी, वो
वो बहुत ही प्यारी और संस्कारी लग रही थी।
तो मनी को इस बात पे बहुत ही गुस्सा आ जाता है और वो कहती है, अगर मुझे भी मेरे बाप ने नहीं छोड़ा होता तो आज मैं भी उसी की तरह होती। मेरे बाप ने मुझे छोड़कर बहुत बड़ी गलती की है। उन्होंने मेरे बजाय मेरी जुड़वा बहन को चुना और उन्होंने उसे वो सारी खुशियां दी जो मैं डिजर्व करती थी।
मेरे बाप ने मेरी बहन पर बहुत सारे पैसे उड़ा दिए हैं, अब उनके सारे पैसों पर सिर्फ मेरा हक है और मैं अपने हक की चीज किसी को भी
इतनी आसानी से हजम करने नहीं दूंगी।
अब मैं अपने बाप को दिखाती हूँ कि मुझे छोड़कर उन्होंने कितनी बड़ी गलती की है।
आगे वसी अपने पापा को जाकर बता देती है कि आज उसने अपनी एक हमशक्ल लड़की को देखा जो बिल्कुल उसी की तरह दिखती थी। तो उसके पापा ये बात जानकर तो पूरी तरह शॉक्ड हो जाते हैं और अपनी बेटी से दोबारा पूछते हैं कि क्या तुमने सच में अपनी हमशक्ल को देखा? तो वो कहती है, हाँ पापा, आज मैंने सच में अपनी हमशक्ल को देखा जो बिल्कुल मेरी तरह दिख रही थी। तो उसके पापा जैसे ये सब जानते हैं उन्हें तो बहुत बड़ा सदमा ही लग जाता है कि तभी एक पास्ट की स्टोरी दिखाई जाती है जहाँ पर वसी के पापा वसी की मॉम से कहते हैं, हम दोनों का तलाक हो गया है और हम दोनों अलग भी हो गए हैं। एक बेटी मैंने रखी है और एक बेटी तुमने रखी है, लेकिन कम से कम मुझे अपनी बेटी को फाइनेंशियली सपोर्ट करने की परमिशन तो दो। मुझे पता है कि तुम फाइनेंशियली स्टेबल नहीं हो, तुम मनी की फाइनेंशियली सपोर्ट तुम मनी को फाइनेंशियली सपोर्ट नहीं कर पाओगी, कम से कम मुझे मनी की इतनी सी तो हेल्प करने दो। पर मनी की मॉम वसी के पापा की हेल्प लेने से मना कर देती है, उल्टा उन्हें ये बताती है कि मनी अब इस दुनिया में नहीं है, इसलिए उसे यहाँ पर आने की कोई जरूरत नहीं है। और वसी के पापा इसी झूठ को सच मानकर इतने सालों तक जी रहे थे कि उनकी बेटी अब इस दुनिया में नहीं है, लेकिन आज उन्हें पता चला कि उनकी बेटी जिंदा है। ये बात जानकर तो वो पूरी तरह शॉक्ड हो जाते हैं कि आखिरकार मनी की माँ ने उससे उसकी बेटी का सच क्यों छुपाया। इधर वसी को बुरे बुरे ख्वाब आ रहे होते हैं कि मनी ते को उससे छीन रही होती है और ते भी उससे नफरत कर रहा होता है और उसे छोड़कर वो मनी के पास चला गया होता है। तो बेचारी वसी ते को समझाने की कोशिश करती है कि वो असली वसी है, पर मनी ते को इस तरह मैनिपुलेट करती है कि ते उसकी जरा से भी बात नहीं सुनता और मनी ये सब देखकर बहुत ही खुश हो रही होती है। आगे वसी की नींद खुल जाती है और वो ये सपना देखकर काफी डर गई होती है क्योंकि वो ते से प्यार करने लगी होती है और वो नहीं चाहती कि कोई भी उससे ते को छीने, पर वो किसी झूठ के साथ अपने रिश्ते की नई शुरुआत भी नहीं करना चाहती और बेचारी यही सब सोच सोच कर परेशान होती है।
आगे मनी अपने पापा को कॉल करके मिलने के लिए बुलाती है तो उसके पापा खुशी खुशी होकर अपनी बेटी से मिलने के लिए जाते हैं। तो मनी यहाँ पर एक संस्कारी लड़की का रूप धारण करके अपने पापा के सामने अपने आप को ऐसे प्रेजेंट करती है कि उसकी माँ ने उसे अच्छी परवरिश दी है और वो एक शरीफ लड़की है और उसके पापा भी अपनी बेटी की चुपड़ी चुपड़ी बातों में आ जाते हैं।
और अपनी बेटी से मिलकर बहुत ही खुश होते हैं। पर मनी को अपने पापा से मिलकर बिल्कुल भी खुशी नहीं हुई होती है, वो बस अपने पापा के पैसों के पीछे पड़ी हुई होती है। आगे उसके पापा उसकी मॉम के बारे में पूछते हैं तो मनी यहाँ पर झूठ बोलती है कि उसकी मॉम ज़िंदा है और उनकी तबीयत खराब है। तो उसके पापा ये सुनकर बहुत ही परेशान हो जाते हैं और अपनी बेटी को गले लगा लेते हैं और कहते हैं, बेटी अब तुम टेंशन मत लो, अब तुम्हारे पापा आ गए हैं ना, वो तुम्हें अब किसी भी चीज की कमी होने नहीं देंगे। तुम्हें कभी भी किसी भी चीज की जरूरत हो तो अपने पापा को बेहिचक आकर कहना, तुम्हारे पापा तुम्हारी सारी ख्वाहिश को पूरी करेंगे। तो मनी कहती है ठीक है पापा, और वो यहाँ पर रोने की नौटंकी करने लगती है। इधर उसकी दोस्त मनी की ऐसी एक्टिंग देखकर तो पूरी तरह इम्प्रेस हो जाती है, क्योंकि कोई भी मनी को देखकर नहीं कह सकता कि मनी
अपने सगे पापा के साथ नौटंकी कर रही है
और उन्हें इमोशनली धोखा दे रही है। इधर ते की मॉम को ते की बहुत ही चिंता हो रही होती है, क्योंकि उन्हें भी पता होता है कि मनी किस टाइप की लड़की है। तो वो अपने बेटे को कहती है क्या तुम इस शादी से खुश रह पाओगे, तुम्हें पता है ना कि मनी किस टाइप की लड़की है। तो ते कहता है हाँ मैं जानता हूँ मॉम, मनी किस टाइप की लड़की है, लेकिन मैं इतना भी जानता हूँ कि मैं उससे बहुत प्यार करता हूँ और मेरा प्यार एक ना एक दिन उसे जरूर बदल देगा और उसे मेरे पास से कहीं भी जाने नहीं देगा, आप टेंशन मत लीजिए मॉम। आगे ते वसी से मिलने के लिए जाता है और उस पर अपना प्यार लुटाता है। तो वसी को ये सब देखकर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, क्योंकि ते उसे कोई और ही समझकर इतना प्यार दे रहा होता है जो बेचारे को बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रहा होता है और उसे अंदर ही अंदर ये गिल्ट खाया जा रहा होता है कि अगर ते का असली प्यार उसके सामने आ जाएगा तो ते उसे छोड़कर हमेशा हमेशा के लिए चला जाएगा और वो उससे नफरत भी करने लगेगा। तो वसी फिर से ते को समझाने की कोशिश करती है कि वो जिस लड़की से प्यार करता है वो लड़की वो नहीं है, पर ते वसी की बातों पर यकीन ही नहीं करता और कहता है
तुम्हें क्या लगता है कि मैं कोई बेवकूफ हूँ जो मैं तुम्हें पहचान नहीं पाऊंगा?
तुम ये सारी नौटंकी इसलिए कर रही हो ना ताकि हमारी शादी ना हो।
तो
वसी कहती है हाँ मैं यही चाहती हूँ, मैं चाहती हूँ कि हम दोनों की शादी ना हो क्योंकि इस शादी में कोई भी खुश नहीं रहेगा। तो ते को भी गुस्सा आ जाता है और वो कहता है अगर तुम ऐसा ही चाहती हो तो चलो दादी के पास और जाकर उन्हें खुद बताओ कि तुम ये शादी नहीं करना चाहती। और ते वसी को जबरदस्ती दादी के पास ले जाने लगता है, लेकिन रास्ते में वो गाड़ी रोक देता है और कहता है मैं क्यों जाऊँ दादी के पास, शादी से कोई प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम तुम्हें है और ये प्रॉब्लम तुम्हें ही खुद सॉल्व करनी होगी क्योंकि ये शादी तो होकर रहेगी।
मुझे इस
तुम्हारी एक बचकानी रीजन की वजह से मैं ये शादी नहीं तोड़ सकता। इस शादी से मेरे खानदान की इज्जत जुड़ी हुई है और मैं अपने खानदान के इज्जत के साथ खिलवाड़ नहीं कर सकता।
तुम्हें क्या लगता है कि मैं तुम्हारी फीलिंग्स को नहीं समझ रहा? तुम ये शादी इसलिए नहीं करना चाहती ना क्योंकि इस शादी के बाद तुम मुझसे बंध जाओगी और इसके बाद तुम्हें लोगों के साथ गुलछर्रे उड़ाने जो नहीं मिलेंगे। लेकिन याद रखना अगर ये शादी नहीं भी हुई तो भी मैं तुम्हें किसी और लड़के के साथ गुलछर्रे उड़ाने नहीं दूंगा क्योंकि तुम सिर्फ मेरी हो, तुम पर सिर्फ मेरा हक है और मैं तुम्हें किसी और के साथ नहीं देख सकता। तो ये बात अपने भेजे में डाल लो कि तुम मेरे अलावा किसी और के साथ भी गुलछर्रे उड़ा सकती हो।
अगर तुम्हें मेरे साथ रहना इतना ही टॉर्चर लग रहा है तो मैं चाहता हूँ कि तुम पूरी जिंदगी मेरे साथ ही रहो और इसी तरह टॉर्चर में जियो, क्योंकि तुमने जो मुझे इतना टॉर्चर किया है उन सब का हिसाब अभी बाकी है।
तो वैसे यहाँ पर बार बार ते को समझाने की कोशिश करती है कि वो वो लड़की नहीं है जो वो उसे समझ रहा है,
पर ते उसकी बात सुनने को तैयार ही नहीं होता, उल्टा उसके साथ जोर जबरदस्ती करने लगता है, उसे जबरदस्ती किस भी करता है और कहता है चाहे तुम मुझसे कितनी भी दूर भागने की कोशिश क्यों ना कर लो, मैं तुम्हें अपने आप से दूर भागने नहीं दूंगा
और हम दोनों की शादी किसी भी कीमत पर होकर ही रहेगी, ये बात अपने भेजे में डाल लो। तो बेचारी वसी पूरी तरह रोने लगती है क्योंकि वो ते को बार बार समझाने की कोशिश करती है, पर ते उसकी बात ही नहीं सुनता, उल्टा उस पर अपना हक जताने लगता है। आगे ते वसी को घर छोड़ता है और कहता है कल हमारी शादी है, इसलिए मैं चाहता हूँ कि हमारी शादी में कोई भी प्रॉब्लम ना हो, इसलिए कल शादी में अच्छे से रेडी होकर सबके सामने स्माइल के साथ आना, क्योंकि इस शादी से मेरे परिवार की इज्जत जुड़ी हुई है और मैं किसी को भी अपने परिवार की इज्जत के साथ खिलवाड़ करने नहीं दे सकता, इसलिए मुझसे वादा करो कि कल तुम शादी में कोई भी गड़बड़ी नहीं करोगे। तो वसी बिना जवाब दिए वहाँ से जाने लगती है, पर ते उसे जाने नहीं देता और कहता है पहले मुझसे प्रॉमिस करो कि कल तुम कोई भी गड़बड़ी नहीं करोगी, तभी मैं तुम्हें जाने दूंगा। पर वसी उसे प्रॉमिस ही नहीं करती, तो ते को भी अपने तरीके आते हैं वसी से अपने बात मनवाने की और वो उसे जबरदस्ती किस करने लगता है। तो वसी कहती है ठीक है मैं तुमसे वादा करती हूँ, मैं कल कोई भी गड़बड़ी नहीं करूंगी, अब तो मुझे छोड़ दो, मुझे घर के अंदर जाना है। तो ते कहता है अभी तो मैं तुम्हें छोड़ रहा हूँ, लेकिन शादी के बाद मैं तुम्हें एक सेकंड के लिए भी नहीं छोड़ूंगा। उसके बाद हम दोनों वो करेंगे जो एक हस्बैंड और वाइफ करते हैं। और ते फिर से वसी के साथ फ्लर्ट करने लगता है। तो वसी ते की ऐसी बातें सुनकर तो पूरी तरह शर्मा जाती है।
इधर वसान बहुत ही खुश हो रहा होता है कि कल वो वसी की शादी में जाकर बहुत बड़ा धमाका करेगा और वो यही सब सोच सोचकर बहुत ही खुश हो रहा होता है। तो इमजे ये सब नोटिस करती है और वो वसान को कहती है क्या तुम अभी भी वसी के बारे में नहीं भूल पाए हो, क्या तुम भूल गए हो कल उसकी शादी होने वाली है, अब तुम्हें उसे अपने दिल से निकाल देना चाहिए। तो वसान इमजाई के सामने ये नौटंकी करने लगता है कि उसके दिल में बस वही है, वो वसी को तो कब का भूल गया है और वो उसके सामने प्यार वाली नौटंकी करने लगता है और इमजाई भी उसकी प्यारी प्यारी बातों में आ जाती है।
आगे ते और वसी के शादी का दिन भी आ जाता है और वो दोनों बहुत ही अच्छे से रेडी होकर नीचे आते हैं और अपनी शादी की सारी रस्में स्टार्ट करते हैं। पर यहाँ पर भी
ये दोनों एक दूसरे को टसन दिखाने से बाज नहीं आते
और यहाँ पर ते वसी को चिढ़ाने से बाज नहीं आता, जिसे देखकर वसी को बहुत ही गुस्सा आता है और वो ते को गुस्से वाली नजरों से देखती है। आगे ते के सारे दोस्त भी आते हैं और वो भी ते और वसी को उसके शादी की ढेर सारी बधाइयाँ देते हैं और उन्हें खूब टीज भी करते हैं। तो ते भी अपने दोस्तों के साथ वसी को टीज करने का मौका नहीं छोड़ता और इधर दादी अपने पोते को इतना खुश देखकर बहुत ही खुश हो रही होती है कि तभी वहाँ पर वसी की सौतेली माँ आ जाती है और उन लोगों को वसी के खिलाफ भड़काने की कोशिश करती है। पर ते की दादी वसी की सौतेली माँ की बातों में बिल्कुल भी नहीं आती, क्योंकि उन्हें पता होता है कि वो किस टाइप की औरत है। इसलिए ते की दादी वसी की सौतेली माँ को मुंह तोड़ जवाब देती है और कहती है मुझे भी पता है कि वसी किस टाइप की लड़की है और मैं लोगों को पहचानने में धोखा नहीं खा सकती, और वो ये कहकर वहाँ से चली जाती है। इधर मनी अपने पापा को इमोशनली ब्लैकमेल करती है और उनसे ढेर सारी पैसे ऐंठती है और उसके पापा को भी मनी की बातों पर यकीन हो जाता है और वो कहते हैं कि मैं तुम्हें अपने घर ले जाना चाहता हूँ और सबको बताना चाहता हूँ कि तुम मेरी बेटी हो। पर मनी अपने पापा को रोक लेती है और कहती है आपको भी पता है कि मॉम आपसे कितना गुस्सा है, वो आपकी शक्ल भी देखना नहीं चाहती। अगर मॉम को पता चल गया कि मैं आपसे मिल रही हूँ तो वो मुझे आपसे मिलने भी नहीं देगी, इसलिए प्लीज अभी किसी को भी मत बताइएगा। तो उसके पापा भी मान जाते हैं और कहते हैं ठीक है अभी मैं किसी को भी नहीं बताता, लेकिन मैं तुम्हें एक गुड न्यूज़ देना चाहता हूँ, तुम्हारी जुड़वा बहन की शादी हो रही है। मैं तो ये चाहता था कि तुम अपनी बहन की शादी अटेंड करो पर तुम नहीं कर सकती, लेकिन कोई बात नहीं, बस तुम यही जानकर खुश हो जाओ कि तुम्हारी बहन की शादी हो रही है और उसके पापा ये कहकर वहाँ से चले जाते हैं।
आगे मनी को उस शादी के कार्ड के ज़रिए से पता चलता है कि वसी की जिस लड़की से शादी हो रही है वो लड़का वही है जिस
जिसे उसने गरीब समझकर छोड़ दिया था। तो मनी जैसे ये सब जानती है उसके तो तोते ही उड़ जाते हैं, क्योंकि उसने अपने हाथ से एक अमीर बंदा छोड़ दिया होता है। पर मनी हार नहीं मानती और अपनी बहन की शादी रोकने के लिए ते के घर जाने लगती है, क्योंकि उसे पता होता है कि ते जिस लड़की से शादी करना चाहता है और वो जिस लड़की से प्यार करता है वो लड़की वो है, ना कि वसी। इसलिए वो उन दोनों की शादी रोकने के लिए जाती है।
इधर वसान भी अपनी पूरी प्लानिंग के साथ वसी की शादी तोड़ने के लिए
उसकी शादी में जाने की पूरी तैयारी कर रहा होता है।
इधर मनी भी वसी और ते की शादी तोड़ने के लिए उन दोनों की शादी में जा रही होती है, ताकि वो ते को ये बता सके कि वो जिस लड़की से प्यार करता है वो लड़की वसी नहीं बल्कि वो है।
तो केसरी उसे शांत करने की कोशिश करती है और उसे कहती है कि तुम्हें पहले इस बारे में ते से बात करनी चाहिए, उसके बाद ही इस मामले को सबके सामने जाहिर करना चाहिए। पर मनी बात मानने को तैयार ही नहीं होती। तो उसकी दोस्त उसे ये भी कहती है कि अगर उसने इस तरह का कारनामा किया तो उसकी सच्चाई भी सबके सामने आ जाएगी। पर मनी पर इस शादी को रोकने का इस तरह जुनून सवार होता है कि वो गुस्से से गाड़ी चलाने लगती है और इस चक्कर में वसान का एक्सीडेंट हो जाता है। तो वो लोग जैसे ही बाहर निकल कर देखते हैं कि वो वसान है तो मनी को बहुत ही गुस्सा आता है वसान पर, क्योंकि वसान ने उसे बिना बताए वी के हाथों बेच दिया था और वी ने उसकी बहुत ही बुरी हालत कर दी थी। इसी वजह से मनी को वसान पर बहुत ही गुस्सा आता है और वो उसे मारने की भी कोशिश करती है, पर उसकी दोस्त उसे रोक लेती है और कहती है हमें यहाँ से जाना होगा, अगर पुलिस यहाँ पर आ गई तो हम पर पुलिस केस हो जाएगा और हमें कोई बचाने वाला भी नहीं होगा। पर मनी जाने का नाम ही नहीं लेती, क्योंकि वो ते और वसी की शादी रोकना चाहती है, पर उसकी दोस्त उसे वहाँ पर रुकने ही नहीं देती और कहती है होश में आओ, अगर पुलिस ने हमें पकड़ लिया तो हमारा जेल से बाहर आना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा, इसलिए हमें चुपचाप यहाँ से जाना होगा। तो मनी अपने दोस्त के कहने पर चुपचाप वहाँ से चली जाती है। इधर ते और वसी की शादी की रस्में स्टार्ट हो जाती है और इन दोनों की शादी बहुत ही शांतिपूर्वक होती है और सारे लोग इन दोनों की शादी में बहुत ही खुश भी होते हैं। आगे इन दोनों की सुहागरात की बारी आती है तो वसी बहुत ही परेशान रहती है और वो टेंशन में भी रहती है, क्योंकि उसने ते को बार बार समझाने की कोशिश की थी कि वो जिस लड़की से प्यार करता है वो लड़की वो नहीं है, पर ते उसकी बात सुनने को ही तैयार नहीं होता। तो वसी यहाँ पर भी ते को समझाने की बहुत कोशिश करती है, पर ते उसे बोलने का मौका ही नहीं देता और कहता है अगर तुमने दोबारा ये कहा कि तुम वो लड़की नहीं हो जिससे मैं प्यार करता हूँ तो मैं तुम्हें किस कर लूंगा और इस बार मैं किस पर नहीं रुकूंगा, इसके आगे भी बहुत कुछ करूंगा। तो वसी ये सब सुनकर पूरी तरह डर जाती है, पर ते पीछे हटने का नाम ही नहीं लेता और वो वसी को सेड्यूस करने की कोशिश करता है और कहता है तुम भाग क्यों रही हो, अब हम दोनों की शादी हो गई है, इसलिए शर्माना बंद करो और तुम तो ऐसे शर्मा रही हो कि जैसे हम पहली बार एक दूसरे के साथ रात बिता रहे हैं, हम तो पहले भी ये कर चुके हैं ना। और यहाँ पर ते वसी को अपने पास से जाने ही नहीं देता, तो वसी बहाना बनाने लगती है कि उसे नहाना है और उसे भी जाकर नहा लेना चाहिए, पर ते जाने का नाम ही नहीं लेता और कहता है नहाने की क्या जरूरत है, हम दोनों ऐसे ही ठीक हैं। और ते वसी को फिर से जबरदस्ती किस करने लगता है, पर वसी इस बार अपने आप को वहाँ से छुड़ाकर भाग जाती है और कहती है मैं नहाने जा रही हूँ, और वसी बाथरूम का बहाना बनाकर वहाँ से चली जाती है। पर ते फिर भी उसका पीछा नहीं छोड़ता और कहता है चलो मैं भी तुम्हारे साथ चलता हूँ, पर वसी वहाँ से भाग जाती है और ते वसी को इस तरह देखकर खूब हंसता है। आगे ते वसी का इंतजार कर रहा होता है पर वसी बाथरूम से बाहर ही नहीं आ रही होती है तो ते खुद बाथरूम के अंदर चला जाता है। तो वो वहाँ जाकर देखता है कि वसी बाथरूम में ही सो गई है। तो ते वसी को इस तरह सोते हुए देखकर उसे बड़े ही प्यार से देखता है और उसे अपनी बाहों में उठाकर रूम के अंदर लेकर जाता है। तो वसी को यहाँ पर फिर से वही बुरा सपना आता है जहाँ पर मनी उसके प्यार को उससे छीन रही होती है और ते उससे नफरत कर रहा होता है। तो वसी यही सब सोच सोच कर खूब रोने लगती है और नींद में ही बड़बड़ाने लगती है। तो ते को वसी की ऐसी हालत नहीं देखी जाती और वो वसी को शांत करता है और कहता है, चाहे कुछ भी हो जाए मैं तुमसे कभी भी नफरत नहीं कर सकता क्योंकि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ और पूरी जिंदगी में सिर्फ तुमसे ही प्यार करता रहूंगा, इसलिए शांत हो जाओ। तो वसी भी शांत हो जाती है और ते उसे गले लगाकर उसके माथे पर किस करके उसके पास ही सो जाता है और यहीं पर ये दोनों पहली बार एक दूसरे के साथ सोकर अपनी पहली रात बिताते हैं। दूसरी तरफ इमाई को जब पता चलता है कि वसान का एक्सीडेंट हो गया है तो बेचारी बहुत ही टेंशन में आ जाती है और वो रोने भी लगती है। पर वसान को इमाई की आंसुओं से कोई फर्क नहीं पड़ता, बल्कि उसे खुद पर गुस्सा आ रहा होता है कि इस एक्सीडेंट की वजह से वो वसी की शादी नहीं रोक पाया और अब वसी बड़े खानदान की बहू बन गई है। आगे वसी की नींद खुलती है तो वो अपने पास ते को देखती है जो उसे कसकर पकड़कर सोया हुआ होता है। तो वो चुपचाप वहाँ से जाने की कोशिश करती है कि तभी ते की नींद खुल जाती है और वो उसे वहाँ से जाने नहीं देता और उसके साथ रोमांस करने लगता है। तो वसी अपने आप को छुड़ाने की बहुत कोशिश करती है पर ते उसे छोड़ता ही नहीं। तो वसी ते को धक्का मारकर वहाँ से चली जाती है, जिस चक्कर में ते को चोट लग जाती है। आगे ते अपने जख्मों पर दवाई लगा रहा होता है पर उसका हाथ नहीं पहुँच पा रहा होता है। तो वसी को ते के लिए बहुत बुरा लगता है। तो ते वसी के पास चला जाता है और उसे दवाई लगाने को कहता है। तो वसी थोड़ा तो हिचकिचाती है लेकिन बाद में वो उसे दवाई लगाने लगती है और उसे दवाई लगाकर वहाँ से जाने लगती है। पर ते उसे जाने नहीं देता और उसे अपने पास खींच लेता है और उसे किस करने लगता है। तो वसी भी इस बार अपने आप को नहीं रोक पाती और वो भी ते को किस कर लेती है और उसके बाद शर्मा कर वहाँ से चली जाती है और बाथरूम में जाकर अपने आप को लॉक कर लेती है। वेल वसी अपने आप को चाहे ते से कितना भी दूर रखने की कोशिश क्यों ना कर ले पर उसे भी ते के करीब जाकर अच्छा ही लगता है। इधर विन भी अपनी दादी से मिलने के लिए घर वापस आ जाता है तो उसकी दादी विन से मिलकर बहुत ही खुश होती है। एक्चुअली विन ते का कजन होता है और वो बहुत सालों बाद अपनी दादी से मिलने के लिए आया हुआ होता है, जिस वजह से दादी उससे मिलकर बहुत ही खुश होती है। आगे दादी विन को ते की वाइफ से मिलवाता है तो विन जैसे वसी को देखता है वो जाकर उसे गले लगा लेता है और कहता है मेरी जान कैसी हो, बड़े दिन बाद मिले। तो वसी जैसे ही विन के मुंह से ऐसी बातें सुनती है वो तो पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है कि आखिरकार ये बंदा उसे क्या कह रहा है। इधर ते की पूरी फैमिली विन की ऐसी हरकत देखकर तो पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है। आगे विन सबको बताता है कि वो वसी को पहले से ही जानता है और उन दोनों का रिश्ता बहुत ही गहरा है। तो दादी इस बात पर ज्यादा ध्यान नहीं देती क्योंकि विन दादी के सामने कुछ ज्यादा बातें नहीं करता। पर वसी विन की ऐसी हरकत देखकर पूरी तरह परेशान हो जाती है क्योंकि वो विन को जरा सा भी नहीं जानता। पर विन सबके सामने ये दावा करता है कि वो वसी को जानता है। आगे विन वसी से साइड में जाकर मिलता है और कहता है तुम बड़ी जल्दी अपने प्यार को भूल गई। और विन यहाँ पर वसी को सेड्यूस करने की कोशिश करता है तो वसी उसे समझाने की कोशिश करती कि वो वो लड़की नहीं है जो वो उसे समझ रहा है। पर विन उसकी बातें ही नहीं सुनता और कहता है तुम बड़ी जल्दी अपने प्यार के बारे में भूल गई, अब तुम्हें याद दिलाना ही होगा कि मैं कौन हूँ और हमने साथ में कितना वक्त गुजारा है। और यहाँ पर विन वसी के साथ बदतमीजी करने लगता है और उसे जबरदस्ती किस करने की कोशिश करता है कि तभी वहाँ पर ते आ जाता है और वो विन को मारने ही वाला होता है कि तभी वो अपने आप को रोक लेता है और कहता है, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी वाइफ के साथ इस तरह मिसबिहेव करने की? तो विन कहता है, तुम जिस लड़की की इतनी साइड ले रहे हो ना, वो लड़की कभी मेरी गर्लफ्रेंड हुआ करती थी और हम दोनों बहुत ही क्लोज थे और हम दोनों ने साथ में वो सब किया है जिसे तुम सुनोगे ना तो तुम्हारे रोंगटे खड़े हो जाएंगे। तो ते कहता है, मुझे नहीं पता कि तुम दोनों का क्या रिश्ता है, लेकिन अब वो मेरी वाइफ है, इसलिए मेरी वाइफ के साथ कुछ भी करने से पहले ये सोच लेना कि ये मेरी वाइफ है। तो विन इस बात पर हंसने लगता है और वो ते के दिमाग में वसी को लेकर ढेर सारा जहर घोलकर वहां से चला जाता है और बेचारी वसी देखती ही रह जाती है। आगे पुथान वी से पूछती है कि उसका और वसी का क्या रिश्ता है, तो वी पुथान को बता देता है कि वो दोनों पहले बहुत ही क्लोज हुआ करते थे और वसी उसकी गर्लफ्रेंड थी और उन दोनों ने साथ में बहुत सारे मजे भी किए हैं। तो पुथान जैसे ही वी के मुंह से ऐसी बातें सुनती है उसके तो होश ही उड़ जाते हैं। आगे ते वसी को गुस्से से रूम के अंदर लेकर जाता है तो वसी उसे शांत करने की कोशिश करती है और उसे समझाने की भी कोशिश करती है कि वो विन को नहीं जानती, वो तो आज तक विन से मिली भी नहीं है। पर ते उसकी बातों पर यकीन नहीं करता और कहता है, पिछली बार जिस तरह तुम मुझे नहीं पहचान रही थी, आज तुम विन को भी नहीं पहचान रही। तुम हमेशा यही करती हो, सारे मर्दों के साथ गुलछर्रे उड़ाती हो और उसके बाद उन्हें भूलने की एक्टिंग करती हो। तो वसी कहती है, मैं वो लड़की नहीं हूँ जैसा तुम लोग समझ रहे हो, वो लड़की कोई और है, मैं वो नहीं हूँ। पर ते उसकी बातों पर यकीन नहीं करता और कहता है, कितनी बार झूठ बोलोगी वसी, तुम वही हो, तुम हमेशा मर्दों के साथ गुलछर्रे उड़ाती हो और उसके बाद उन्हें भूलने की एक्टिंग करती हो। और यहाँ पर ते वसी की इंसल्ट करने लगता है तो वसी को भी गुस्सा आ जाता है और वो उसे खींच कर एक थप्पड़ मारती है और कहती है, मैं वो लड़की नहीं हूँ, ये बात मैं तुम्हें कितनी बार समझाऊं। और वो ये कहकर गुस्से से वहां से चली जाती है। आगे ते की मॉम ते को शांत करती है और उसे समझाती है कि तुम्हें पहले से ही पता था कि वसी किस टाइप की लड़की है और ये जानते हुए भी तुमने वसी से शादी की है, इसलिए अब तुम्हें किसी भी हालत में उसके पास्ट को अपनाकर आगे बढ़ना होगा, क्योंकि मैं नहीं चाहती कि तुम्हारी दादी को वसी के किसी भी कारनामे के बारे में पता चले, क्योंकि इस परिवार की इज्जत को बचाना हमारा फर्ज है। आगे दादी को जब पता चलता है कि वसी और ते के बीच लड़ाई हो गई है तो दादी उन दोनों का पैचअप करवाने के लिए उन लोगों के लिए हनीमून प्लान करती है, क्योंकि दादी को लगता है कि अगर उन दोनों का एक बच्चा हो गया तो उन दोनों के बीच सब कुछ अपने आप ठीक हो जाएगा। आगे विन वसान के पास जाता है और कहता है, मुझे वसी किसी भी हालत में अपने पास वापस चाहिए। तो वसान कहता है, जैसी हम दोनों की डील हुई थी मैंने वसी को तुम्हारे पास भेज दिया था और उसे सही सलामत तुम्हारे पास पहुंचा भी दिया था, उसके बाद वो तुम्हारे पास से भागी थी तो उसकी जिम्मेदारी मैं नहीं ले सकता, वो तुम्हारी गलती की वजह से भागी थी तो तुम्हें खुद ही उसे वापस लाना होगा। तो विन कहता है, तुमने मुझसे ढेर सारे पैसे लिए हैं वसी के बदले, अगर अगर तुम वसी को दोबारा मेरे पास लेकर नहीं आए तो मुझे अपने हथकंडे अपनाने होंगे और तुमसे अपने सारे पैसे वसूल करने होंगे, इसलिए अब चॉइस तुम्हारे पास है, या तो मेरे सारे पैसे ला कर दो या फिर वसी को मेरे पास दोबारा लेकर आओ। तो बेचारा वसान पूरी तरह टेंशन में आ जाता है क्योंकि उसके पास उतने पैसे नहीं होते, इसलिए उसे विन की बात माननी पड़ती है। दूसरी तरफ वीसेट को पता चलता है कि उसकी वाइफ ने उसके सारे पैसे और जेवर को जुए और शॉपिंग में उड़ा दिया है। ये बात जानकर तो वीसेट का गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंच जाता है और वो अपनी वाइफ को इस बात के लिए खूब डांटता भी है, पर उसकी वाइफ अपनी गलती मानने के बजाय उल्टा वीसेट पर ही इल्जाम लगाने लगती है कि तभी वीसेट को ये भी पता चलता है कि उसकी वाइफ ने उसके घर को भी गिरवी रख दिया है।
और ये सब जानकर तो विसेट का दिमाग पूरी तरह बौखला जाता है कि तभी वहाँ पर सारे कर्जदार भी आ जाते हैं विसेट की वाइफ से पैसे मांगने के लिए। तो विसेट उन लोगों से लड़ाई करता है और उन्हें अपने घर आने से रोकता है, पर वो लोग नहीं रुकते, जिस चक्कर में विसेट को चोट लग जाती है और उसकी हालत बहुत ही खराब हो जाती है। तो वो लोग उसे हॉस्पिटल लेकर जाते हैं उसका ट्रीटमेंट करवाने के लिए। इधर ते और वसी अपने हनीमून की पैकिंग कर रहे होते हैं तो वसी ते से बात करने की कोशिश करती है, पर ते उसे इग्नोर करता है, जिस चक्कर में वसी के हाथों पर चोट भी लग जाती है। तो ते को ये सब देखकर अच्छा नहीं लगता और वो उसकी मरहम पट्टी भी करता है, पर वो उससे बात नहीं करता और वहाँ से चला जाता है। तो वसी को ते की बेरुखी जरा सी भी बर्दाश्त नहीं होती, क्योंकि वो क्योंकि वो ते से अपने बारे में सच कह रही होती है, पर ते उसकी बातों पर यकीन ही नहीं कर रहा होता है। दूसरी तरफ डॉक्टर उन लोगों को बताते हैं कि विसेट की हालत बहुत ही खराब हो गई है, उनके ब्रेन में क्लोट हो गया है, अगर हमने जल्द से जल्द ऑपरेशन नहीं किया तो उनकी हालत बद से बदतर हो सकती है, इसलिए आप लोग ऑपरेशन के लिए पैसों का इंतजाम कर लीजिए। और वो डॉक्टर ये कहकर वहाँ से चला जाता है। तो राई ये सब जानकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है क्योंकि उसके पास पैसे नहीं होते। तो वो वसी के घर पर कॉल करती है पैसे मांगने के लिए, पर उसे पता चलता है कि वसी अपने हनीमून के लिए बाहर चली गई है। तो राई को ये जानकर बहुत ही गुस्सा आता है कि उसके पापा हॉस्पिटल में है और वो मजे कर रही है। इधर मनी अपने पापा के घर जाती है ताकि वो उनसे पैसे ऐड सके कि तभी वहाँ पर उसकी मुलाकात उसकी सौतेली माँ से हो जाती है। तो उड़ाई मनी को वसी समझ लेती है और उसे खूब डांटने लगती है और कहती है, तुमने झूठ बोला कि तुम बाहर हो, लेकिन तुम तो यहीं पर हो, तुम्हारा बाप हॉस्पिटल में है, तुम उनके इलाज के पैसे देने के बजाय हमसे झूठ बोल रही हो, तुम्हें शर्म आनी चाहिए, तुम्हारा बाप तुमसे कितना प्यार करता है और तुम अपने बाप के इलाज के पैसे भी नहीं दे सकती। और यहाँ पर उड़ाई वसी को खूब खरी खोटी सुनाने लगती है और उसकी बहुत इंसल्ट भी करती है। तो मनी और उसकी दोस्त उड़ाई के बातों का मुंह तोड़ जवाब देती है और उड़ाई को थप्पड़ भी मारती है और उसे खूब मार पीट कर वहाँ से चली जाती है। तो उड़ाई वसी का ऐसा रूप देखकर तो पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है क्योंकि वसी ने आज तक उसके मुंह पर पलट कर जवाब नहीं दिया होता है और आज तो वो उसे मारने के लिए भी उतारू हो गई होती है। इधर मनी को बहुत ही गुस्सा आ रहा होता है कि उसकी बहन उसके प्यार के साथ गुलछर्रे उड़ाने के लिए हनीमून पर गई है, अपनी जुड़वा बहन की हनीमून को खराब करने के लिए हताई जाने की प्लानिंग करने लगती है।
तो वो
इधर ते अपनी पूरी फैमिली के साथ हताई आ जाता है तो उसकी दादी उन दोनों को एक साथ रखने की कोशिश करती है और कहती है तुम्हारी जिद पर हम लोग यहाँ पर आए हैं, लेकिन ये तो तुम दोनों का हनीमून है ना, इसलिए तुम दोनों साथ में टाइम स्पेंड करो।
तो
ते दादी के सामने लभी डबी कपल होने की एक्टिंग करता है, पर उन दोनों के बीच कुछ भी ठीक नहीं चल रहा होता है। आगे वो दोनों अपने कमरे में आते हैं तो ते कहता है तुम बेड पर सो जाना, मैं सोफे पर सो जाऊंगा। तो वैसे ये बात सुनकर खुश हो जाती है और कहती है ठीक है। तो ते को बहुत ही गुस्सा आता है और वो कहता है मैं तुम जैसी लड़की के लिए सेक्रीफाइस क्यों करूं, तुम सोफे पर सोना और मैं बेड पर सोऊंगा। तो वसी को बहुत ही गुस्सा आता है, लेकिन वो अपने गुस्से को शांत कर लेती है और कहती है ठीक है मैं सोफे पर सो जाऊंगी, वैसे मैं तो कहीं पर भी सो सकती हूँ जहाँ पर तुम ना हो। और वो ये कहकर वहाँ से चली जाती है। आगे उड़ाई हॉस्पिटल आती है और वो अपनी बेटी को वसी के कारनामों के बारे में बताती है। तो नीरज जैसे ही वसी के ऐसे कारनामों के बारे में सुनती है वो तो पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है कि तभी डॉक्टर आकर उन लोगों को बताते हैं कि विसेट के ब्रेन में क्लोट होने की वजह से उनका पूरा शरीर पैरालाइज हो गया है, अब ऑपरेशन ही एकमात्र है जिनसे वो ठीक हो सकते हैं।
पर
ऑपरेशन होने के बाद भी बहुत ही कम चांस है कि वो पहले की तरह फिर से ठीक हो सकते हैं।
तो वो लोग
जैसे ये बात जानते हैं उन्हें तो बहुत बड़ा सदमा ही लग जाता है। इधर वसान वसी से बात करने की बहुत कोशिश कर रहा होता है पर उसका एक भी पैतरा काम नहीं कर रहा होता है कि तभी वहाँ पर इमजाई आ जाती है और उसे पता चलता है कि वसान अभी भी वसी के पीछे पागल है। तो वो वसान को समझाने की कोशिश करती है कि वसी की शादी हो गई है और वो अपनी लाइफ में बहुत खुश है, तो वो उसका पीछा छोड़ दे और उस पर ध्यान दे। पर वसान के दिमाग में तो विन की बातें चल रही होती है कि अगर उसने वसी को उसके पास दोबारा वापस नहीं भेजा तो उसे उसके सारे पैसे वापस लौटाने होंगे। और वसान यही सब सोच सोच कर पगला रहा होता है, पर ये बात इमजाई को नहीं पता होती, इसलिए वो वसान को अपने पास रखने की कोशिश करती है। तो वसान को भी गुस्सा आ जाता है और वो इमजाई को खींच कर थप्पड़ मारता है और उसकी खूब इंसल्ट भी करता है। तभी वहाँ पर मैनेजर अंकल आ जाते हैं और उन दोनों की सारी बातें सुन लेते हैं। आगे वसी रूम में आती है तो वो ते को देखती है कि वो बेड पर सोया हुआ है, तो वो वहाँ से जाने लगती है, पर ते उसे जाने नहीं देता और कहता है तुम कहाँ जा रही हो अपने पति को छोड़कर, तुम्हें तो अपने पति के साथ रात बितानी चाहिए। पर वसी उसकी बातों पर ज्यादा ध्यान नहीं देती और वहाँ से जाने लगती है, पर ते उसे जाने ही नहीं देता और उसके साथ जबरदस्ती करने लगता है।
तो वसी
फिर से ते को समझाने की कोशिश करती है कि वो वो लड़की नहीं है जो वो उसे समझ रहा है, वो जिस लड़के से प्यार करता है वो लड़की वो नहीं है। पर ते उसकी बात ही नहीं सुनता और कहता है झूठ बोलना बंद करो, अब हम दोनों हस्बैंड वाइफ हैं, अब हम दोनों के बीच कैसी शर्म और कैसी हया, ऐसा तो नहीं है कि यह हम पहली बार कर रहे हैं, हम तो पहले भी ये सब कर चुके हैं ना।
तो
और ते फिर से वसी के साथ फ्लर्ट करने लगता है, पर वसी उसे अपने करीब आने नहीं देती और कहती है मैं तुम्हें कितनी बार कहूँ कि मैं वो लड़की नहीं हूँ जो तुम समझ रहे हो। तो ते को भी गुस्सा आ जाता है और वो कहता है तुम ये सब कुछ जानबूझकर कर रही हो ना ताकि मैं तुम्हारे करीब ना आऊं, इसलिए तुम ये सारे बहाने बना रही हो ना। मुझे तो लगता है कि तुमने मुझे अपना पति ही नहीं माना है, तुम मुझे कोई और मर्द समझ रही हो। और यहाँ पर ते फिर से वसी को खूब खरी खोटी सुनाता है और बेचारी वसी उसकी सारी बातें सुनकर रोने लगती है, क्योंकि वो ते को बार बार सच बताने की कोशिश करती है, पर ते उसकी बातों पर यकीन ही नहीं करता। भला ते भी उसकी बातों पर कैसे यकीन करे कि वो वो लड़की नहीं है। आगे वसी सोई हुई होती है तो उसे फिर से वही सपना आता है जहाँ पर मनी उसके पति को छीन रही होती है और उसका पति उससे नफरत कर रहा होता है। तो वसी ये सपना देखकर फिर से रोने लगती है और वो ते को कहती है प्लीज मुझे छोड़कर मत जाओ, मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ। कि तभी वहाँ पर ते भी आ जाता है और वो वसी को शांत करता है और कहता है शांत हो जाओ, मैं तुम्हें छोड़कर नहीं जा रहा, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, शांत हो जाओ। और वो उसे गले लगा लेता है। तो वसी शांत हो जाती है। तो ते वसी से पूछता है कि आखिरकार क्या बात है, क्या कोई बात है जो उसे परेशान कर रही है, वो उसे बता सकती है। तो बेचारी वसी उसे कुछ भी नहीं बताती, क्योंकि वो उसे बार बार ये बात बताने की कोशिश करती है कि वो वो लड़की नहीं है जो वो उसे समझ रहा है, पर ते उसकी बातों पर यकीन ही नहीं करता, इसलिए वसी चुपचाप जाकर सो जाती है। दूसरी तरफ मनी के स्टेप फादर अपनी बेटी को हर जगह ढूंढ रहे होते हैं, पर कहीं भी उन्हें अपनी बेटी का कोई भी पता नहीं चल रहा होता है कि तभी हॉस्पिटल में उनकी मुलाकात से हो जाती है।
उड़ाई
तो काई उड़ाई से पूछती है कि आप हॉस्पिटल में क्या कर रही हैं, तो उड़ाई काई को पूरी बात बता देती है और उसे ये भी बताती है कि हमने हमने वसी को भी कॉल किया था और उसे भी उसके पापा के बारे में बताया था, पर उसने हमसे झूठ बोला कि वो यहाँ पर नहीं है बल्कि वो यहीं पर है और उसने मुझे थप्पड़ भी मारा। तो काई उड़ाई के मुंह से ऐसी बातें सुनकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है और वो काई को समझाने की कोशिश करती है कि वसी तो अपने पति के साथ हनीमून पर गई है, वो यहाँ पर नहीं है। पर उड़ाई उसकी बातों पर यकीन नहीं करती क्योंकि उसने खुद अपनी आंखों से वसी को अपने घर पर देखा होता है। तभी वहाँ पर मनी के स्टेप फादर भी आ जाते हैं। तो वसी के पापा जैसे ही मनी के स्टेप फादर को देखते हैं तो वो उन्हें कुछ बताने की कोशिश करते हैं और वो ये बात नोटिस भी करते हैं, पर वसी के पापा मनी के स्टेप फादर को कुछ भी नहीं बता पाते क्योंकि उनके मुंह से बोली ही नहीं निकल पाती। आगे काई के जरिए से मनी के स्टेप फादर को पता चलता है कि मनी के असली पापा कोई और नहीं बल्कि वीसेट है, पर वो ये बात काई को नहीं बताते। दूसरी तरफ दादी नोटिस करती है कि इन दोनों के बीच अभी भी चीजें ठीक नहीं हुई है, तो दादी वसी को समझाती है कि वाइफ हस्बैंड में तो लड़ाइयाँ चलती रहती है, लेकिन लड़ाइयों को लंबा नहीं खींचना चाहिए, इससे रिश्ते खराब होते हैं, इसलिए तुम्हें
इसलिए तुम्हें अपने रिश्ते को पूरी सच्चाई और ईमानदारी से निभाने की कोशिश करनी चाहिए।
दूसरी तरफ मनी भी अपनी जुड़वा बहन से उसके पति को छीनने के लिए हताई आ जाती है। आगे वसी ते के लिए मिठाइयाँ बना रही होती है पर उससे बन नहीं रहा होता है, तो ते उसकी हेल्प करता है, पर यहाँ पर भी वो उसके करीब जाने का एक मौका नहीं छोड़ता और वो उसके साथ फ्लर्ट करने लगता है। तो वसी को ये सब देखकर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता और बेचारी शर्मा जाती है।
दूसरी तरफ काई मैनेजर के पास जाती है और उन्हें
वसी के पापा की हालत के बारे में बताती है और वो मैनेजर को ये भी बताती है कि उड़ाई ने आज सुबह वसी को देखा था। तो मैनेजर उसे बताते हैं कि ऐसा हो ही नहीं सकता, मैंने खुद उन लोगों को मैंने खुद उन लोगों को एयरपोर्ट तक छोड़ा है, तो वसी यहाँ पर कैसे आ सकती है। तो काई को ये बात थोड़ी अजीब लगती है और उसे लगता है कि शायद उराई झूठ बोल रही है। दूसरी तरफ उराई के कर्जदार उसका पीछा ही नहीं छोड़ते और उसके घर के सारे सामान को अपने साथ ले जाने लगते हैं। तो उराई उन्हें रोकती है और उनसे थोड़ी मोहलत मांगती है, पर वो लोग मोहलत देने को तैयार ही नहीं होते क्योंकि उराई ने उन लोगों को इतना झूठ बोला होता है कि वो लोग उस पर भरोसा ही नहीं करते। लेकिन तभी नीरत उसके पैर पर जाती है और कहती है प्लीज हमें थोड़ा सा टाइम दीजिए, हम आपका सारा कर्जा चुका देंगे। तो वो औरत मान जाती है और वहां से चली जाती है। दूसरी तरफ ते फिर से वसी के पास जाता है और उसके साथ फ्लर्ट करने की कोशिश करता है, तो वसी उससे दूर भागती है और कहती है ये तुम क्या कर रहे हो, सब देख रहे हैं। तो ते कहता है अगर यहाँ पर सब हमें देख रहे हैं तो हम रूम में चलकर भी ये सब कर सकते हैं। तो वसी कहती है तुम क्या कह रहे हो, हम दोनों के बीच ऐसा वैसा नहीं हो सकता, मैं तुम्हें कितनी बार बताऊं कि मैं वो नहीं हूँ। पर ते उसकी बात ही नहीं मानता और उसे जबरदस्ती किस करने लगता है। तो वसी वहां से भागने लगती है पर ते उसका पीछा ही नहीं छोड़ता। इधर मनी भी ते को ढूंढने के लिए बीच पर आती है तो वहां पर कुछ गुंडे उसे छेड़ने लगते हैं, तो मनी उन्हें मुंह तोड़ जवाब देकर वहां से चली जाती है। तो ये बात उन लोगों के ईगो पर पड़ जाती है और वो लोग मनी को सबक सिखाने के लिए उसके पीछे पड़ जाते हैं। दूसरी तरफ वसी ते से अपना पीछा छुड़ा रही होती है पर ते उसका पीछा छोड़ने का नाम ही नहीं लेता और उसे जबरदस्ती दबोच लेता है और उसे किस करने की कोशिश करता है। तो वसी फिर भी अपने आप को ते से दूर करने की कोशिश करती है पर ते उसे अपनी प्यारी प्यारी बातों में इस तरह उलझा देता है कि वसी भी अपने आप को नहीं रोक पाती और यहाँ पर दोनों एक दूसरे को किस कर लेते हैं कि तभी वहाँ पर मनी भी आ जाती है और उन दोनों को एक साथ देख लेती है। तो मनी का गुस्सा तो सातवें आसमान पर पहुंच जाता है और वो कहती है अभी मेरे प्यार के साथ बेशरम लड़की, अभी मेरे प्यार के साथ जितने गुलछर्रे उड़ाने उड़ा लो, क्योंकि बाद में तुम्हारा सब कुछ मेरा होगा।
कि तभी
वहाँ पर वो गुंडा आ जाता है और वसी को किडनैप करके एक हंट पे लेकर जाता है और वहाँ उसके साथ जबरदस्ती करने की कोशिश करता है, लेकिन सही टाइम पर केसरी आ जाती है और वो मनी की इज्जत को बचा लेती है और उसे सेफली वहाँ से लेकर चली जाती है। इधर ते वसी को रूम में लेकर आता है तो वसी फिर भी उससे दूर भागने की कोशिश करती है, लेकिन इस बार ते उसे अपने आप से दूर जाने नहीं देता। तो वसी कहती, तुम मुझे जो लड़की समझ रहे हो मैं वो लड़की नहीं हूँ, मेरी बात पर यकीन करो। तो ते कहता है ठीक है मैं ये मान लेता हूँ कि तुम वो लड़की नहीं हो, लेकिन तुम तो मेरी वाइफ हो ना, और वाइफ और हस्बैंड में ये सब होना तो नॉर्मल है ना, और तुम चाहे कितनी भी कोशिश कर लो तुम मुझसे दूर नहीं भाग सकती क्योंकि तुम सिर्फ मेरी हो और तुम पर सिर्फ मेरा हक है। तो वैसे भी ते की बातों में आ जाती है और यहाँ पर दोनों एक रोमांटिक नाइट स्पेंड करते हैं।
तो
दूसरी तरफ नीरज जॉब की तलाश में विन के पास जाती है और उनसे जॉब मांगती है। पहले तो विन उसे जॉब देने के लिए मना कर देता है, लेकिन जब उसे पता चलता है कि नीरज वसी की बहन है तो उसकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहता और वो नीरज को जॉब देने के लिए तैयार हो जाता है। आगे विन नीरज के साथ भी फ्लर्ट करने लगता है कि तभी वहाँ पर उसकी माँ जाती है और नीरज को वहाँ से लेकर चली जाती है और कहती है तुम्हें ये सब काम करने की कोई जरूरत नहीं है। तो नीरज कहती है अगर मैं काम नहीं करूंगी तो कौन करेगा, हमारे पास पैसे नहीं है और पापा के इलाज के लिए हमें पैसे चाहिए, इसलिए मुझे काम करना होगा। तो उसकी मॉम कहती है तुम उसकी टेंशन मत लो, मैं पैसों का इंतजाम कर लूंगी। और यहाँ पर माँ बेटी में थोड़ी सी बहस हो जाती है।
है।
दूसरी तरफ ते वसी पर अपना प्यार लुटा रहा होता है और उसे टाइट हग करके सो जाता है और इधर वसी ते के प्यार को देखकर पूरी तरह रो रही होती है क्योंकि वो भी ते से प्यार करती है और वो चाहती है कि ते हमेशा उसके साथ रहे, सिर्फ उसी से प्यार करे। लेकिन अगर मनी उसकी लाइफ में आ गई तो ते भी उससे छिन जाएगा और बेचारी यही सब सोच सोच कर पूरी तरह परेशान रहती है। अगली सुबह ते वसी के साथ रोमांटिक होने की कोशिश करता है पर वसी उससे दूर भागती है और कहती है प्लीज मुझसे दूर रहो, कल रात हम दोनों के बीच जो भी हुआ वो नहीं होना चाहिए। तो ते को इस बात पर बहुत ही गुस्सा आ जाता है और वो कहता है तुम क्या कह रहे हो, तुम्हें इस बात का रिग्रेट है, कहीं ये रिग्रेट तुम्हें इस बात का तो नहीं है कि तुम्हें मेरे साथ मजा नहीं आया जिस तरह तुम्हें और मर्दों के साथ आता था। और यहाँ पर ते वसी की बहुत ही इंसल्ट करने लगता है। तो बेचारी वसी भी ते को क्या कहती कि वो वो लड़की नहीं है जो समझ कर वो उसे प्यार कर रहा है, क्योंकि ये बात उसने उसे समझाने की बहुत कोशिश की लेकिन ते ने कभी भी उसकी बात पर यकीन नहीं किया और बेचारी यही सब सोच सोच कर रो रही होती है कि तभी उसे पता चलता है कि उसके पापा की तबीयत बहुत ही खराब है। तो वसी जैसे ये जानती है उसके पैरों तले तो जमीन ही खिसक जाती है। दूसरी तरफ मनी फिर से ते को पटाने के लिए जा ही रही होती है कि तभी उसे पता चलता है कि ते और वसी यहाँ से जा चुके हैं। तो बेचारी का ये जानकर मूड ही ऑफ हो जाता है। आगे वसी अपने पापा से मिलती है और अपने पापा की ऐसी हालत देखकर बेचारी खूब रोती है। तो ते उसे संभालने की कोशिश करता है। दूसरी तरफ वसान पूरी तरह पगलाया हुआ होता है क्योंकि उसका काम भी अच्छा नहीं चल रहा होता है और ना ही वो वसी से कांटेक्ट कर पा रहा होता है। तो वो फिर से कोशिश करता है वसी से कांटेक्ट करने के लिए और उसे एक लेटर भेजता है। आगे वसी नीरज से मिलती है तो नीरज वसी से बिल्कुल भी अच्छे से बात नहीं करती क्योंकि वसी का असली रूप उसके सामने आ गया होता है और वो कहती है अब तुम यहाँ पर क्या कर रही हो, पापा के मरने का इंतजार कर रही हो, जब हमने तुमसे हेल्प मांगी थी तब तुमने क्या किया, हमारी हेल्प करने से मना कर दिया और मॉम को मारा भी। तो वसी ये बात जानकर तो पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है और वो नीरज को समझाने की कोशिश करती है कि उसने ऐसा कुछ भी नहीं किया।
किया। पर नीरत उसकी बात पर यकीन नहीं करती और गुस्सा होकर वहाँ से चली जाती है और बेचारी वसी देखती ही रह जाती है।
है।
दूसरी तरफ मैनेजर को भी वसान की काली करतूतों के बारे में पता चल जाता है कि वसान ने उनकी कंपनी के साथ फ्रॉड किया है। तो मैनेजर वसान को कहता है कि तुम यहाँ से चुपचाप रिजाइन कर दो और हमारी कंपनी का लूटा हुआ पैसा हमें वापस कर दो, अगर तुमने ऐसा नहीं किया तो हमें एक्शन लेना पड़ेगा। तो वसान ये बात सुनकर तो पूरी तरह बौखला जाता है। आगे वसी मैनेजर के पास जाती है और उनसे कुछ पैसे उधार मांगती है और कहती है जैसे ही मेरी जॉब लग जाएगी मैं आपके पैसे आपको चुका दूंगी। तो मैनेजर कहता है तुम पैसे ते से भी मांग सकती हो, वो बिल्कुल भी मना नहीं करेगा। तो वसी कहती है ऑलरेडी मेरे बारे में बहुत कुछ गलत समझता है, अगर मैंने उससे पैसे मांगे तो वो समझेगा कि मैंने ये शादी सिर्फ पैसों के लिए की है।
वो
तो मैनेजर वसी से पूछता है क्या तुम सच में ते से प्यार करती हो?
है।
तो वसी इस बात का कोई जवाब नहीं देती।
ती।
दूसरी तरफ ते के हाथ वसान का लेटर लग जाता है जिसमें लिखा हुआ होता है कि अगर तुम मुझसे मिलने नहीं आई तो हमारे पास्ट के बारे में मैं तुम्हारे पति को बता दूंगा। तो ते जैसे उस लेटर को पढ़ता है उसका गुस्सा तो सातवें आसमान पर पहुंच जाता है और वो वसी के बारे में पूछताछ करने लगता है कि आखिरकार वसी कहाँ गई है। तो उसे पता चलता है कि वसी हॉस्पिटल गई है।
है।
दूसरी तरफ वसान वसी से मिलने के लिए हॉस्पिटल चला जाता है और उसे जबरदस्ती अपने साथ ले जाने लगता है। तो वसी कहती है कि मैं तुम्हें नहीं जानती, प्लीज मेरा पीछा छोड़ो। तो वसान कहता है बकवास करना बंद करो, मुझे पता है कि तुम मुझे अच्छी तरह से जानती हो, बस मुझे ना पहचानने की एक्टिंग कर रही हो, लेकिन ये एक्टिंग मेरे सामने नहीं चलेगी। और वो उसे जबरदस्ती अपने साथ लेकर चला जाता है। दूसरी तरफ मनी के स्टेप फादर विसेट से मिलने के लिए आते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि विसेट उन्हें कुछ बताना चाहते हैं और शायद वो उनकी बेटी के बारे में भी जानते हैं। तो मनी के स्टेप फादर विसेट से पूछते हैं कि क्या आपने इस लड़की को कहीं देखा है? तो विसेट उसे बताने की पूरी कोशिश करता है पर बेचारा बोल ही नहीं पाता। तो मनी के स्टेप फादर पूरी कोशिश करते हैं ताकि वो उनकी भाषा को समझ सके, लेकिन तभी वहाँ पर कोई आ जाता है और इन दोनों की बातचीत अधूरी रह जाती है।